Assalam o Alaikum my YouTube family and welcome back to my channel. क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, अपने अपने घर में खुश और आबाद होंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, हंसता बसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज के व्लॉग का स्टार्ट होता है जी Breakfast से। Breakfast क्या होता है हमारा ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे होता है, क्योंकि रात को सोते सोते देर हो जाती है, फिर सुबह फजर की नमाज़ पढ़ के फिर से मैं सो जाती हूँ। तो यहाँ पे मैं ब्रेड सैंडविचेस बनाई थी जो सिंपल से होते हैं, आप भी ट्राई कीजिएगा, आपको अच्छे लगेंगे। केचप यूज़ किया है मैंने, क्रीम चीज़ है, और ये जो हैं हॉट एंड क्रिस्पी के ये चिप्स हैं, बहुत ही मज़े के बनते हैं। थोड़े से ये लिए हैं और एग को मैंने बिल्कुल हल्का सा ऑलिव ऑयल डाल के फ्राई कर लिया था। तो एग में मैंने सॉल्ट ऐड किया था और साथ में ब्लैक पेपर ऐड की थी। मैं बना रही थी तो मुझे याद आया कि मैं वीडियो भी बना लूँ ताकि आपसे शेयर कर लूँ रेसिपी। सबसे पहले हमने क्रीम चीज़ का स्प्रेड जो है वो लगा लिया था, उसके बाद जो हमारे एग्स हैं वो डाल लिए हैं मैंने। और हाँ, उससे पहले मैंने ब्रेड को हल्का हल्का सा बटर लगा के थोड़ा सा ना फ्राइंग पैन में ब्राउन कर लिया था, जैसे टोस्ट करते हैं वैसे। वैसे तो मैंने इन्हें ग्रिल भी करना था, बट फिर भी मुझे सऊदी अरब की ब्रेड जो सी है पर्सनली उसमें जो थोड़ी सी स्मेल आती है ना वो अच्छी नहीं लगती, शायद तबीयत ठीक नहीं थी इतने दिनों से इस वजह से। और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम लोग तकरीबन 95% बेटर हैं, बिल्कुल ठीक हैं, और बस थोड़ी बहुत खांसी और हेडेक है वो अब टाइम के साथ जाएगी। और मौसम भी कभी ठंडा कभी गर्म हो जाता है तो इस वजह से खैर सर दर्द हो ही जाता है, और घर में बैठ के हम काफ़ी बोर भी फील कर रहे हैं। तो यहाँ पे केचप डाल दिया है मैंने, और साथ में जो चिली सॉस होता है जिसे शत्ता कहते हैं अरबिक में, वो डाल दिया है। इसके ऊपर जो दूसरा ब्रेड का स्लाइस है वो लगा लूँगी और इसको मैं ग्रिल कर लूँगी। तो आप सब बताइए कि आप सब कैसे हैं और आपके यहाँ का मौसम कैसा है। पाकिस्तान में बहुत सर्दी और कश्मीर में उससे भी ज़्यादा सर्दी है, बहुत ज़्यादा धुंध है, और सुबह कहते हैं कि फॉगी वॉगी सा होता है, कुछ भी नज़र नहीं आता, और थोड़ा बहुत स्नोफॉल भी होता है कश्मीर में। तो आप बताइए कि आपके एरियाज़ में क्या सिचुएशन है। हेल्थ अपडेट मैं आपको दे चुकी हूँ। इंशाल्लाह हमारा थ्री टू फोर डेज़ के बाद टेस्ट है, दुआ कीजिएगा कि नेगेटिव आ जाए, क्योंकि मेरे चाचू ने टेस्ट कराया था टेन डेज़ कंप्लीट होने के बाद, क्योंकि हमें टेन डेज़ की गवर्नमेंट की तरफ से लीव मिली थी, तो उनका फिर से पॉजिटिव आ गया और उन्होंने पाकिस्तान जाना था। And we were very upset कि उनकी फ़्लाइट थी सेवनटीन को आज के दिन, और वो नहीं जा सके क्योंकि उनको टेन डेज़ और एक्सटेंड करना पड़ा इस वजह से। तो यहाँ पे हमारे यम्मी से सैंडविचेस रेडी हैं, बहुत ही सिंपल से हैं और हेल्दी भी आप कह सकते हैं। हाँ, बट थोड़ा सा मैंने उन्हें जो चिप्स को फ्राई किया था वो थोड़े से अनहेल्दी हैं, बट it's okay, कभी कभी चलता है। तो यहाँ पे फ्रेश ऑरेंज जूस बना लिया था मैंने, उसकी वीडियो फिल्म नहीं की थी क्योंकि सबको भी सबको सिट्रस प्रेस पे जूस बनाना आता है। और हम लोग ट्राई करते हैं कि कुछ डिफरेंट बना के खाएं, थोड़ा सा चटपटा हो, क्योंकि हमारे टेस्ट बड्स जो उनसे हमसे रूठे हुए हैं, बहुत कम चीज़ों का टेस्ट हमें आता है। खैर ये वीडियो तो तीन चार दिन पुरानी है, तो जो टेस्ट बड्स हैं हमारे उन्हें सेट करने के लिए हम ट्राई करते हैं कि थोड़ा सा स्पाइसी खाएं खाना, ताकि हमें थोड़ा बहुत टेस्ट आए।
इस वजह से डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशंस ट्राई करते हैं। हमने हेल्दी भी खा के देखा है तो कभी कभी दिल करता है ना कि आप कुछ डिफरेंट खाएँ। तो लंच में फिर हम लोग बना रहे थे pizza. लंच क्या कहेंगे, ये शाम के तकरीबन तीन से चार बजे हमने हल्का हल्का सा एज अ स्नैक हमने कहा pizza ले लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा खा लेंगे। ट्रस्ट मी जो pizza हम चार से पाँच स्लाइस कभी खा लेते थे लंच या डिनर में, बमुश्किल एक स्लाइस खाया जाता है क्योंकि बिल्कुल भी एपिटाइट नहीं होती, खाने का बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा होता है। और हम तरस गए कि हम ऐसा कहें कि हमें भूख लगी है या प्यास लगी है, पानी भी बाय फोर्स पिया जाता है और हम बिल्कुल भी खैर ठंडा वगैरह कुछ नहीं पीते। जूस भी जो होता है वो रूम टेम्परेचर के वैसा ही होता है। बस दुआ करें कि हम ठीक हो जाएँ। आपको फ़ील हो रहा होगा कि बातें करते हुए मेरी थोड़ी सी जो सी है सांस भी फूल जाती है, वो इसी वजह से कि ना तो ज़्यादा देर हम खड़े रह सकते हैं, ज़्यादा देर लेटा भी नहीं जाता है, अजीब कमर में और पीठ में दर्द शुरू हो जाता है, पता नहीं ऐसा क्यों है। तो बस अल्लाह से दुआ कीजिए कि हम लोग मुकम्मल ठीक हो जाएं। वैसे जो कोरोना की बाकी अलामतें थी वो तो दूर हो चुकी हैं, जो टायर्डनेस है, जो वीकनेस है, उसे जाने में खैर अच्छा खासा टाइम लगेगा। कई कई लोग कहते हैं कि जब ये जाता जाता भी आपको एक किस्म का तोड़ फोड़ जाता है, क्योंकि मेरे चाचू को हुआ था तो उन्हें ऑलमोस्ट थ्री वीक्स हो गए and he still feeling so tired and weak. तो दुआ है कि अल्लाह पाक उनको भी जल्दी से ठीक कर दे, उनके साथ भी कलीग्स हैं जिनको हुआ है। तो बस अब पता नहीं क्या है कि जब बहुत ज़्यादा कोरोना कोरोना था तब बहुत से लोग सेफ़ थे, अब जब ये कम होने को जा रहा है, पता नहीं ख़त्म होने लगा या नहीं होने लगा, बट फिर भी यह है कि ये लोगों को तकलीफ़ दे ही रहा है। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक सबको सेफ़ रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो यहाँ पे जो दो पिज़्ज़ाज़ हमने बनाए थे वो मैंने आपको शो कर दिए हैं, एक पे ज़्यादा चीज़ थी, एक पे थोड़ी सी कम थी। और बच्चों के लिए हमेशा मार्गरीटा बनता है और उसकी मैंने एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी जो मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की। बच्चों को सिंपल pizza पसंद है, वो कोई वेजिटेबल्स नहीं खाते, कोई चिकन नहीं खाते, बस सादा सा pizza होता है उनका। तो हम सब तो हर काम पे नहीं जा रहे, मगर मेरा भाई अल्हम्दुलिल्लाह जो ठीक है वो जाता है। तो मुझे कभी कभार ना उसके लिए खाना बनाना पड़ता है क्योंकि वो साथ में लंच या डिनर लेके जाता है। तो यहाँ पे बीफ का कीमा था, तो मैंने कहा कि ये बना लेती हूँ कीमा और मटर। मटर हमारे पास पाकिस्तान से जो आए थे तकरीबन डेढ़ के जी थे और मैंने थोड़ा थोड़ा सा करके ना उन्हें यूज़ किया था। तो आज ये तकरीबन मैंने हाफ़ के जी कीमा लिया था और प्याज और जिंजर गार्लिक जो था ब्राउन होने के बाद मैंने इसमें कीमा ऐड कर दिया है और इसको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी और इसमें जस्ट सॉल्ट डालूँगी और ये साथ में फ्राई होता रहेगा। सॉल्ट भी थोड़ा सा डालूँगी और ये इसी तरह से फ्राई होता जाएगा। जब इसका कलर कलर अच्छा से निकल आएगा, मतलब फ्राई हो के ये गोल्डन हो जाएगा, तो फिर हम इसमें जो है अपने स्पाइसेस ऐड करना शुरू करेंगे। और ये सादे से स्पाइसेस हैं, ब्लैक पेपर है इसमें और धनिया पाउडर है, हल्दी है, नमक है और रेड चिली पाउडर है। क्योंकि ग्रीन चिलीज़ भी डालूँगी तो इसलिए रेड चिली जो सी है ये वन टेबल स्पून डाली थी। जो ड्राई कोरिएंडर है पाउडर, वो भी वन टेबल स्पून ही है। तो यहाँ पे देखें कीमे का कलर कितना अच्छा आ गया है, अच्छे से वो गोल्डन ब्राउन सा हो गया है, भुनाई उसकी अच्छे से हो गई थी। तो मैंने ये स्पाइसेस ऐड कर दिए, इनको अच्छे से मिक्स करेंगे, एक से दो मिनट इसको पकने देंगे। इसके बाद हमेशा मैं ट्राई करती हूँ कि टमाटोज़ की और ग्रीन चीज़ की प्यूरी बना लूँ, मुझे उससे अच्छा लगता है, कन्वीनियंट लगता है। एक तो टमाटोज़ को आपको गलाना नहीं पड़ता ज़्यादा देर, उससे आपका काम थोड़ा सा फास्ट हो जाता है। तो फिर मैं वो ऐड कर दूँगी। इसके अलावा बच्चे जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं और उन्हें कोई भी अल्लाह का शुक्र ऐसे सिम्टम्स नहीं हैं, वो ठीक से खा पी रहे हैं एज़ एज़ ए रूटीन, मतलब कुछ भी ऐसा नहीं था। मुझे पहले डर था कि वो हमारे क्लोज़ हैं, ज़ाहिर सी बात है, बाज़ दफ़ा हम एक रूम में भी होते हैं। बच्चों को, बच्चों के लिए हमने यही किया था कि हमेशा ग्लव्स पहन के उन्हें मैं फ़ीड करवाती थी। हस्बैंड तो मेरे उनसे दूर ही रहते थे, उन्हें अकेले खेलने के लिए छोड़ देते थे और टाइम टू टाइम सैनिटाइज़ करते थे। उन्हें बता दिया था कि आपने अपने हैंड्स को सैनिटाइज़ करना। और बच्चों को ना बहुत ज़्यादा शौक़ है कि वो सैनिटाइज़र यूज़ करें, तो वो यूज़ करते थे। मास्क तो खैर बच्चों को हमने नहीं लगाए थे क्योंकि हमने ख़ुद लगा के ख़ुद को सेफ़ रखा था और उनको भी सेफ़ रखा था, ताकि क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मसला हम में था, तो हमें जब स्नीजिंग होती थी, कफिंग होती थी तो मास्क हमारे लिए ज़रूरी था, तो हमने हमेशा मास्क लगाए रखे। और अपने लिए जो बर्तन हमने यूज़ किए हमेशा वो डिस्पोजेबल थे, यूज़ एंड थ्रो वाले। तो हमने जो पेपर कप्स हैं वो यूज़ किए, प्लास्टिक प्लेट्स यूज़ की, ताकि हम जो भी यूज़ करें उन्हें फेंक दें और बच्चों से वो चीज़ें दूर रखें, क्योंकि बच्चों के भी कुछ सिलेक्टेड ही बर्तन हैं जिनमें वो खाना खाते हैं, उनकी अपनी ही प्लेट्स होती हैं, ग्लास होते हैं, तो इसलिए इतना डर नहीं था। और बच्चे खुद से कभी फ्रिज को भी हाथ नहीं लगाते और हम टाइम टू टाइम फ्रिज को भी सैनिटाइज़ करते थे और ग्लव्स पहने होते थे, तो इतना मसला नहीं था कि हमने कहाँ कहाँ टच किया है। और बच्चों को भी मैं ट्राई करती थी कि कहवा वगैरह दूँ जितना ईज़िली वो पी सके, और रूम टेम्परेचर पे उनके जूसेस और उनको पानी दिया जाता था, और दूध तो खैर होता ही गर्म है। तो इस तरह से अल्लाह का शुक्र है कि बच्चे बचे रहे, ठीक रहे। और मेरी दुआ है कि अल्लाह उनको ठीक ही रखे, अल्लाह सबके बच्चों को सेफ़ रखे इस कोरोना से। तो मेरा आज का व्लॉग इतना सा ही था, उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। और साथ ही मेरे मटर और जो कीमा है वो पक के रेडी हो चुके हैं। बताइएगा कि आपको ये रेसिपीज़ आज की कैसी लगी। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफिज़।